तो दोस्तों ये सामने आप देख रहे हैं ये फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज का फ्रंट गेट है और आप सामने देख पा रहे हैंगे इसकी बॉंडरी काफी आगे तक जाती है और ये डिग्री कॉलेज चौराहा है आप देख रहे हैं यहाँ पर सामने बहुत सारी सिम बेचने वाले अपने चोटे-चोटे काउंटर लगा के खड़े हुए हैं और सामने आप देख पा रहे होंगे डिग्री कॉलेज चौराहा तो चलिए दोस्तों हम ले चलते हैं आपको फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज के अंदर और यहाँ पर बैठते हैं यहाँ के गेट कीपर और सामने है फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज तो दोस्तों यह है डिग्री कॉलेज साइकल स्टेंड का गेट और इसी गेट से स्टूडेंट कॉलेज के अंदर भी जाते हैं और अंदर आप देख रहे हैं यह पार्क है चैलिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं अंदर का पार्क और कॉलेज केमपस तो दोस्तों अंदर से कुछ ऐसा दिखाई देता है फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज और इसकी बिल्डिक काफी शांतदार है और यह दोस्तों आप देख सकते हैं यह है फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज के अंदर पार्क और यहां पर बहुत ही सुंदर छोटो छोटे फूल के पौधे लगे हुए हैं और आप देख रहे होंगे लाइन से बहुत सारे गमले रखे हुए हैं यहां पर और इन प्रेड़ों को देखे दोस्तों एक लाइन से लगे हुए हैं और कितने खुब्सूरत लग रहे हैं कि सामने है कॉलेज का फिल्ड है लो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक नए व्लॉग में और दोस्तों आज हम आए हैं फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज राइबरेली मेरे पीछे का लोकेशन आप देख रहे होंगे बहुत ही खुब्सूरत फूल और चोटी-चोटी क्यारियां बनी हुई हैं तो चलिए दोस्तों दिखाते हैं आपको फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज के अंदर का बना जारा अब यह देख सकते हैं इस समय हम चारो तरफ बिल्डिंग बनी हुए है और हम बीच में एक छोटा सा पार्क है उसमें खड़े हुए है तो यह देखिए दोस्तों यह है राइबरेली का फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज और अंदर से बहुत ही खुबसूरत बना हुगा है यह बीच में छोटा सा फिल्ड है और इसके चारो तरफ प्लास्रूम सो गएरा बनी हुए है आप यह देख रहे हैं और यह बहुत ही बड़ा डिग्री कॉलेज है दोस्तों यह आप यूँ कह सकते हैं कि यह राइवरेली का सबसे बड़ा डिग्री कॉलेज है बहुत ही साफ सुत्रा और देखने में बहुत ही अच्छा और अंदर बहुत ही ज्यादा सफाई है दोस्तों यह देखिए दोस्तों वाह कास हमारे हैं के सभी स्कूल कॉलेज इतने सुन्दर होते और देखिए दोस्तों यहाँ पर लोकल के बच्चे हैं और यह फूल की तारीफ कर रहे हैं बहुत ही खुबसूरत फूल है और यह यह यहाँ पर पतंग उडाने के लिए आये थे अंदर यहाँ पर तो इंद्रा गार्डेन से भी ज्यादा खुबसूरत न जा रहा है दोस्तों आप देख सकते हैं चारु तरफ क्लास्रूम्स हैं पर यह भी जब करहें यहाँ हुआ है है तो चलियो तो और ये देखिए दोस्तो एक लाइन से रूम है बच्चों के पढ़ने के लिए और ये है अंदर छोटा सा फील्ड सामने आप देख सकते हैं बेहती खुबसूरत पौधे लगे हुए हैं और इनको बहुत ही अच्छी तरीके से डेकोरेट किया गया है दोस्तों इनको रखा ब ये देखिए और दोस्तों ये सामने है फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज का फ्रंट गेट और आप देख रहे हैं बच्चे अगयरा सामने हैं और ये देखिए इस तरफ भी एक लाइन से क्लासेज हैं दोस्तों और च्लास के बाहर आप देख सकते हैं ये छोटे-छोटे गम्ले रखे हुए हैं चलते हैं हम कॉलेज से बाहर और सामने आप देख पार होंगे फ्रंट गेट है और यहीं से सबसे ज्यादा तादात में स्टूडेंट अंदर आते हैं और जाते हैं और इस डिगनी कॉलेज की फील्ड के अंदर दोस्तों यहां पर बाहर के बच्चे भी आते हैं अपना ग्रेम का प्रेक्टिस करने के लिए आप अंदर आएंगे तो दोस्तों आपको यहां से बाहर जाने का मन नहीं करेगा सामने नोटिस बोर्ड है दोस्तों आप देख सकते हैं दोनों तरफ नोटिस बोर्ड है और यह देखें दूस्तों इस तरफ कैंटीन है फिरोज गांधे डिवी कॉलेज और यह पतल असा आपका कैंटीन के अंदर जाने के लिए यह देखें सामने कैंटीन आपको दिखाई दे रही होगी और यह है दोस्तों फिरोज गांधी डिवी कॉलेज का फ्रंट गेट आप देख सकते हैं दोस्तों और दोस्तों कॉलेज का यह फिल्ड काफी बड़ा है और स्टेडियम के बाद यहां दूसरे नंबर पर प्लेयर्स अपनी प्रेक्टिस करते हैं और दोस्तों यह जो सामने आप देख रहे हैं यह कॉलेज का स्टेंड है और यहां पर स्टूडेंट्स अपनी साइकल खड़ी करते हैं मोटर साइकल खड़ी करते हैं और राइबरेली के अंदर दोस्तों यह फिरेज गांधी डिगरी कॉलेज सबसे बड़ा कॉलेज है और आप देख पा रहे हैंगे दोस्तों यह बहुत ही बड़ा स्टेंड है और यहां पर हजारों की तादाद में साइकल और मोटर साइकल खड़ी की जा सकती है और अंदर ही यह डिगरी कॉलेज के अंदर फील्ड है जिसमें यहां पर पढ़ने वाले बच्चे और कुछ बच्चे बाहर के भी सुबह साम को प्रेक्टिस करने के लिए आते हैं टेंट का में गेट है तो दोस्तों यह था हमारे यहां का फिरोज गांधी डिगरी कॉलेज अंदर से बहुती खुबसूरत है दोस्तों और आपने पूरा देखा होगा आपको काफी पसंद आया हो और अब हम व्लॉग को यहीं पर करते हैं समाप्त फिर मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ और जिसने चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो भाया जी चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और इसी के साथ सभी देखन वालों को धन्यवाद